इस केस में इनके फ्री Telegram channel पे लेवल्स दिए जा रहे थे प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ। जो license number Himansh stock wizard premium channel में इस्तेमाल कर रहे हैं वो है I N H double zero double zero. We became a part of this community, हमने पे किया obviously as we always do. सात sub section C point number 12 clearly कहता है, जहां पे लिखा हुआ है नंबर 19 का 11 1, 11 4, 11 बी 1, 11 बी 2 के तहत। अभी आज की तारीख में इनके खिलाफ हम सेबी में शिकायत कर चुके हैं। पिक पॉकेट, जेब काट लेना, क्राइम की किताब में इसका डेफिनेशन बहुत सिंपल है। मतलब आपके साथ का इंसान आपकी जेब से पैसे निकाल लेगा, आपका नुकसान कर देगा, आपको पता नहीं चलेगा। इनफैक्ट जब पता लगेगा तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। अब सेबी की रेगुलेशंस की भाषा में ऐसा ही एक क्राइम होता है सेबी रेंटेड RA या सेबी रेंटेड आईए लाइसेंस, मतलब एक SEBI-registered advisor या एनालिस्ट के साथ सेटिंग करके उसके साथ पार्टनरशिप करके उसके लाइसेंस नंबर को दुनिया को दिखाना। कई बार तो ऐसा होता है कि RA आईए को पता भी नहीं होता कि उसका लाइसेंस नंबर का इस्तेमाल किया जा रहा है, बट दुनिया भर को दिखाया जाता है एक अनरजिस्टर्ड एंटिटी के द्वारा कि देखिए मेरे पास SEBI License है, ये रहा मेरा SEBI License नंबर, सेबी ने मुझ पर विश्वास कर लिया है, आप तो मुझ पर विश्वास करते ही हैं, तो क्यों ना आप मेरा प्रीमियम मेंबरशिप चैनल ज्वाइन कर लीजिए। चैनल ज्वाइन करते ही मैं आपको टिप्स प्रोवाइड करूंगा। ऐसी बातें बोली जाती हैं और उन टिप्स में वही इलीगल तरीके से नुकसान करवाया जाता है। ऐसे कुछ केसेस के बारे में हम पहले भी बोल चुके हैं। इस वीडियो में Himansh नाम के एक Twitter influencer के बारे में बात की जाएगी जो कि ऐसा ही कुछ काम कर रहा है। इसके बारे में हमें फ्रॉड फ्री के जरिए किसी यूजर ने ही बताया है, एक ईमेल लिख के। इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि जनाब क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब आज की तारीख में ये सारे काम जो कि बहुत पुराने हो चुके हैं, फिर वही काम किए जा रहे हैं जो कि सेबी के रेगुलेशंस का प्रॉपर वायलेशन है। इसके बारे में हम पहले भी एक केस स्टडी कर चुके हैं। सेबी ने भी रिसेंटली एक ऑर्डर पास किया है, इन सब के बारे में बात करेंगे और साथ में उस RA के बारे में भी जिन्होंने शायद इन जनाब को अपना लाइसेंस किराए पे दिया है। Let's get started. दोस्तों Himansh के इस केस के बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं जो कि सेबी के एक ऑर्डर में लिखी गई है, अभी कुछ दिन पहले ही आया, जिसमें दो पात्र है, मीनू शर्मा, नेहा गोयल। नेहा गोयल एक रजिस्टर्ड आईए एडवाइजर रही, मतलब उनके पास सेबी का लाइसेंस था इन्वेस्टमेंट एडवाइज करने का, और वहीं पे मीनू शर्मा उसी लाइसेंस का इस्तेमाल करके नए क्लाइंट्स बना रही थी। अब इस केस में तफ्तीश में सेबी ने पाया कि ये दोनों आपस में सेटिंग करके, मतलब they knew what was going on, जानबूझ के नेहा गोयल ने अपने लाइसेंस नंबर का इस्तेमाल का राइट मीनू शर्मा को दिया। ये काम कुछ महीने, 8-10 महीने चलता रहा। अब इसी समय के दौरान मीनू शर्मा ने उसी लाइसेंस नंबर का गलत तरीके से इस्तेमाल किया, नए यूजर बनाए, उनको बेवकूफ़ बनाया, करीब 43 लाख रुपए कमाए। सेबी ने दोनों को शो कॉज नोटिस भेजा, दोनों को इकट्ठे बुलाया गया, आपस में डिस्कशन की गई, व्हाट्सएप कॉन्वर्जेशंस चेक की गई, सबूत चेक किए गए, ट्रांजैक्शन देखी गई, मतलब सारी की सारी हिस्ट्री चेक की गई। मीनू शर्मा ने कहा कि तैंतालीस लाख रुपया टोटल पैसा पड़ा है उसके अकाउंट में, एक्चुअल में सिर्फ दस बारह लाख रुपया ही उन्होंने इलीगल तरीके से कमाया है, वो वाला पैसा वो देने को तैयार है। नेहा गोयल से भी पूछा गया कि आपने इस लाइसेंस नंबर का इस्तेमाल उनको क्यों करने दिया, उन्होंने भी अपनी तरफ से सफाई देने की कोशिश की। सब कुछ सुनने के बाद सेबी की chief manager doctor Anita Anoop ने फाइनल ऑर्डर पास किया कि तैंतालीस लाख रुपए में से डेढ़ पौने दो लाख रुपए की जो एंट्रीज हैं वो समझ में आती है कि आपने गलत तरीके से नहीं कमाई है। एक्चुअल में आपको forty one lakh sixty nine thousand one sixty six rupees अपने सारे यूजर्स को रिफंड करने होंगे। आपको तीन महीने का समय दिया जाता है, वो पैसा आप रिफंड करें। जो पैसा रिफंड नहीं कर पाएंगी वो सेबी को दीजिए, वो आईपीएफ में रखा जाएगा। हम कोशिश करेंगे उनको रिफंड करने की। आपके ऊपर सेबी एक्ट 1992 के सेक्शन नंबर 19, सब सेक्शन 11 1, 11 4, 11 बी 1 और 11 बी 2 के तहत ये कार्रवाई की जा रही है। और साथ में नेहा गोयल को एक साल के लिए मार्केट से सस्पेंड कर दिया गया, मतलब वो अपना आईए लाइसेंस का इस्तेमाल अब नहीं कर सकती हैं। सेबी का ऑर्डर इकतीस अक्टूबर 2024 को पास किया गया है, मतलब प्रॉपर दिवाली का शुभ मुहूर्त निकाल कर। और अब बात करते हैं हिमांश नाम के एक Twitter influencer की, जो कि अपने आप को सेबी का licence holder, R A licence holder बताते हैं। एक हमें ईमेल आता है कुछ दिन पहले, उस ईमेल में बहुत ही डिटेल में अच्छे से लिखा हुआ था कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। इनका कहना था कि हिमांश नाम का एक Twitter influencer, जिसका ट्विटर का लिंक इन्होंने साथ में ईमेल में अटैच करके भेजा, वो एक SEBI RA का लाइसेंस नंबर इस्तेमाल कर रहा है, जो कि सेबी के रेगुलेशंस का एक प्रॉपर वायलेशन है। अब देखिए, जब ऐसी ईमेल्स हमें आती हैं तो बहुत अच्छा लगता है कि फ्रॉड फ्री अवेयरनेस के थ्रू ट्रेडर्स में स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग के अलावा, इन्वेस्टमेंट के अलावा रेगुलेशंस को लेके, वायलेशंस को लेके भी अवेयरनेस आ रही है। उनको आइडिया रहता है, कुछ को ही, लेकिन आइडिया रहता है कि एग्जैक्टली क्या सही है क्या गलत है। अब इस केस में जिन्होंने हमें ईमेल किया उन्होंने एक ट्विटर के प्रोफाइल का लिंक दिया था। हिमांश के इस प्रोफाइल को क्लिक करके हम ट्विटर पे पहुंचे, वहां पे जाके देखा कि जी हाँ, कुछ तो चल रहा है। इनके ट्विटर प्रोफाइल में ही एक टेलीग्राम का लिंक था और साथ में अगर आप इनके प्रोफाइल की टाइमलाइन पे जाके देखेंगे तो वहां पे आपको एक अलग से रुपए क्लब का एक लिंक मिल जाएगा, जो कि एक प्रीमियम सब्सक्रिप्शन का लिंक था। पहले हम इनके free Telegram channel stock visit learning community में पहुंचे, वहां पे जाके देखा तो वो सब चल रहा था कि जो सेबी की रेगुलेशंस के तहत गलत माना जाता है। देखिए, सेबी की किताब में अगर कोई पहला पन्ना ध्यान से भी पढ़ लेगा तो उसको ये समझ में आ जाता है कि बिना लाइसेंस के टिप्स या लेवल्स प्रोवाइड करना गलत है, और अगर स्पेशली आप उसके लिए पैसे ले रहे हैं या पैसे के इक्विवेलेंट कुछ भी ऐसी रेम्यूनरेशन ले रहे हैं जहाँ पे आपका फायदा होता है, वो सब गलत आंका जाता है। इस केस में इनके फ्री टेलीग्राम चैनल पे लेवल्स दिए जा रहे थे प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ। अब देखिए, यहाँ पे दिक्कत तो है, लेकिन दिक्कत बड़ी तब हो जाती है जब आप मिस रिप्रेजेंट करते हैं, खुद को वो बताते हैं जो आप है नहीं।
आप इम्पर्सनेशन करते हैं, क्योंकि इनके premium Telegram channel की जो मार्केटिंग अगर आप देखेंगे तो वहां पे साफ साफ लिखा होता है कि अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, आप अगर हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो इस लिंक को क्लिक कीजिए and be a part of a community. उस लिंक को अगर आप क्लिक करते हैं तो वहां पे एक लाइसेंस नंबर दिया गया है। उस लाइसेंस नंबर को अगर आप कॉपी करेंगे और सेबी की वेबसाइट पर जाएंगे, बहुत मुश्किल काम नहीं है। गूगल पे जाइए, लिखिए SEBI-REgistered Research Analyst, सबसे ऊपर जो लिंक आएगा उसको क्लिक कीजिए। वहां पे क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर का एक टेक्स्ट बॉक्स दिखाई देगा। इस रजिस्ट्रेशन नंबर को उस टेक्स्ट बॉक्स में डालिए, सर्च कीजिए, आपको नाम कोई और दिखाई देगा। जो license number Himansh stock wizard premium channel में इस्तेमाल कर रहे हैं वो है I N H double zero double zero double zero six five one. और यही लाइसेंस नंबर को अगर आप सेबी की उसी लिंक पे जाके चेक करेंगे तो वहां पे नाम दिखाई देगा suresh shriram sharma। अब देखिए, इस तरह के केस को इन्वेस्टिगेट या चेक करने के लिए बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता। नॉर्मल इंसान जिसको हल्की फुल्की हल्की फुल्की स्टॉक मार्केट की समझ है उसको पता लग जाएगा कि ये सब गलत है। This is a proper straight forward open and shut case kind of violation. अब इस टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में क्या क्या लिखा हुआ है, ये कह रहे हैं कि हम आपको इंडेक्स के intraday option buying and option selling की ट्रेड्स देते हैं, positional hedge trades, stock future, cash stocks, learning videos, doubt session, pre market weekend webinars, blah blah blah. We became a part of this community. हमने पे किया obviously as we always do. अब जैसे इनकी मेंबरशिप को हमने बाय किया, हमें एक लिंक को क्लिक करने को कहा गया जो कि हमें एक premium Telegram channel पे ले गया। हमने क्लिक किया, ज्वाइन किया, करीब एक सौ सैंतीस लोग हमें मिला के इस ग्रुप को ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके थे। अभी मेंबरशिप कोई आठ सौ रुपए की थी, कोई पंद्रह सौ रुपए, लेकिन ये एक सौ सैंतीस मेंबर कुछ ना कुछ पे करके इस ग्रुप का हिस्सा बने थे। और अगेन ये पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को ग्रुप बनाया गया था और उसके बाद इस ग्रुप में वही सब था जो कि हमेशा इन तरह के ग्रुप्स में होता है। वही बाय कॉल ऑप्शन, सेल ये ऑप्शन, वो कर लो, वो कर लो, कुछ समझ नहीं, कोई बैकग्राउंड नहीं, कोई एक्सपीरियंस नहीं, still this person is doing what he is not suppose to do. पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, आप एक्चुअल में एजुकेट कर सकते हो अगर आपको आती है स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग। आप किसी और तरीके से ट्रेडिंग कम्युनिटी को बेहतर करने की कोशिश कर सकते हो अगर if your intention is to do that, unless आप अपने आप को बेहतर करना ही चाहते हो, जो कि इस केस में क्लियरली दिखता है because this guy knows what he is doing. It doesn't seem ये गलती से हुआ है, क्योंकि इस लाइसेंस नंबर का जब आप इस्तेमाल करते हैं तो लाइसेंस नंबर आपको चाहिए होता है, और लाइसेंस नंबर अगर आप ले रहे हैं किसी और का तो ऑब्वियसली आपको पता है कि उस इंसान ने कुछ ना कुछ तो किया होगा कि वो लाइसेंस नंबर उसको मिला है, आपको क्यों नहीं मिला, आप खुद क्यों नहीं सेबी के रेगुलेशंस में आ जाते। How difficult it is. Fake finfluencer series की सबसे पहले एपिसोड में ऐसी ही एक fake finfluencer आकांक्षा लवली गुप्ता, जो कि खुद अगेन एक Twitter influencer ही थी, गलत तरीके से लोगों को अपने ग्रुप में डालती थी, वो भी एक SEBI-registered RA चैतन्य लापसी का लाइसेंस नंबर का इस्तेमाल कर रही थी। मतलब एक तरीके से प्रॉपर स्टॉक मार्केट का पिक पॉकेट वाला जो काम होता है, आकांक्षा लवली गुप्ता तब करती थी।
आकांक्षा गुप्ता खुद एक RA नहीं है, she is an NISM certified person only. तो उस केस में भी दिक्कत आ सकती है कि अगर एडवाइस आकांक्षा गुप्ता की ही है।
उस केस में भी हम उनके क्लाइंट बने थे, वहां पे भी लाइसेंस नंबर दिखाया जा रहा था। उस समय स्टॉक मार्केट में ट्रेडर को शायद इतनी समझ नहीं थी कि लाइसेंस नंबर खुद चेक भी किया जा सकता है, जो कि over a period of time has improved, the ecosystem has changed. और कुछ ही महीनों के अंदर एक फर्क आया। आकांक्षा लवली गुप्ता को सेबी का RA license अपने नाम पे पास करके खुद लेना पड़ा, गलत तरीके से पिक पॉकेट वाला काम उनको छोड़ना पड़ा था। इस केस में Himansh आपको भी यही हिदायत दी जाती है। बाकी बात को मानना या ना मानना ये तो आप ही की चॉइस है, आपको क्या करना है you would know better. अभी आज की तारीख में इनके खिलाफ हम सेबी में शिकायत कर चुके हैं and I hope SEBI does something about it. Anyway, अब बात और वीडियो यहाँ पे खत्म की जा सकती है, लेकिन हमारे इन्वेस्टिगेशन में सुरेश शर्मा जिनका लाइसेंस का इस्तेमाल किया जा रहा था अलेजिडली, उनको पता है या नहीं पता है, इसको चेक करने के लिए हमने उनकी ही बैकग्राउंड को चेक करना मुनासिब समझा कि वो इंसान खुद आज की तारीख में किस तरीके से काम कर रहे हैं। अब 18 जून 2015 को इनके पास सेबी का RA license था, तब से ये लीगली टिप्स दे सकते थे। लेकिन अगर आप इनकी वेबसाइट suresh hyphen sharma dot com को ध्यान से देखेंगे तो ये 2006 से चलती आ रही है। सेबी की RA regulations सितंबर 2014 से एप्लीकेबल हुई थी, तो करीब 8 साल इनको पूछने वाला कोई नहीं था because there were no regulations in place. लेकिन रेगुलेशंस आने के बाद इन्होंने लाइसेंस लेने में एक साल और ले लिया, मतलब उस एक साल के अंदर भी इनकी सर्विसेज चल रही थी इनकी खुद की, बिना कोई लाइसेंस के। लेकिन इस पॉइंट को किसी हद तक छोड़ा जा सकता है because इस तरह के सर्टिफिकेशंस को या रजिस्ट्रेशन लेने के लिए भी कुछ समय जाता है, तो शायद उसमें वो समय गया हो। लेकिन आज की तारीख में अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाते हैं तो वो सब कुछ मिल जाएगा जो कि आपको नहीं मिलना चाहिए। मतलब एक SEBI-registered Research Analyst वो सब कर रहा है जो कि सेबी की किताब में हर तरह की सेक्शन सब सेक्शन में गलत माना जाता है। इनकी वेबसाइट पे आपको पास्ट परफॉर्मेंस दिखाई जाती है, मतलब बताया जाता है कि कब इनका कितना स्टॉक कितने परसेंटेज का रिटर्न लेके आया, जो कि एक SEBI RA master circular and SEBI RA circular जो रेगुलेशंस का एक्ट है 2014 का, उसका प्रॉपर वायलेशन। और सिर्फ यही नहीं, profit sharing के अलग अलग प्लान्स हैं, लॉस को रिकवरी करवाने के प्लान हैं, illegal portfolio management services Suresh Sharma खुद से दे रहे हैं, guaranteed returns, promised returns, assurance दी जा रही है। एक्यूरेसी बताया जा रहा है कि हमारी tips 80 to 85% correct होती हैं, मतलब हमारी एक्यूरेसी इतने परसेंटेज की है। मतलब एलिजिडली जिस सेबी RA का Research Analyst का लाइसेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है Himansh के द्वारा, वो खुद एक पैची इंसान लगता है in terms of the violations he has been doing for a long period. Example के तौर पे अगर आप सेबी के RA master circular जून 2023 को थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, section 7 sub section C point number 12 clearly कहता है, जहां पे लिखा हुआ है कि आप अपना पास्ट परफॉर्मेंस रेफरेंस के तौर पे नहीं दिखा सकते। और उसी डॉक्यूमेंट के अंदर आपको section 7 sub section C पॉइंट नंबर टेन कहता है कि आप किसी भी तरह की गारंटी या इंश्योरेंस नहीं दे सकते। मतलब इस केस में क्लियरली दिखता है कि मिस्टर सुरेश शर्मा, जो कि खुद एक SEBI-REGISTERED Research Analyst है और काफ़ी समय से हैं, लेकिन अगर उनकी वेबसाइट पे एक बेसिक ग्लैंस, एक हल्का फुल्का नज़र भी मारा जाएगा तो पता लग जाएगा कि छः से सात तरह की वायलेशंस वो खुद किए जा रहे हैं। And I will not be surprise कि आगे चल के पता लगे कि हिमांश और सुरेश शर्मा के बीच में सच में कोई अरेंजमेंट है। हालांकि this is something that SEBI needs to investigate in this case further. अब देखिए, इस केस में हिमांश के खिलाफ हम SEBI at the rate SEBI dot gov dot in पे शिकायत तो डाल ही चुके हैं in the technical format we generally do, और साथ में in terms of Suresh Sharma ji, इनके खिलाफ स्कोर्स में शिकायत दर्ज हो चुकी है। और जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, किसी का लाइसेंस नंबर का इस्तेमाल कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं, तो आपको मैं क्लियरली बता दूं कि जब भी आप पकड़े जाएंगे, जो कि पकड़े जाने के चांस बहुत ज़्यादा हो चुके हैं आज की तारीख में, जब भी ऐसा होगा आपके खिलाफ अखबार में, इंग्लिश अखबार में जो कि पैन इंडिया सर्कुलेट होता है, और एक हिंदी अखबार में नोटिस निकाला जाएगा। आपके घर पे शो कॉज नोटिस भेजे जाएंगे, आपको ईमेल आएंगे, आपके बैंक अकाउंट जब आप पकड़े जाएंगे सील कर दिए जाएंगे बैंक अकाउंट, आप कोई नया पैसा नहीं निकाल सकते, वो पैसा आपको पहले रिफंड करना होगा। अपनी सिक्योरिटी जो डीमैट अकाउंट में पड़ी रहेंगी उसको बेचने के लिए आपको कुछ समय दिया जाएगा, लेकिन अगर आप नहीं बेच पाते हैं तो उनको भी सील कर दिया जाएगा। और साथ में सेबी का एक्ट 1992 के तहत आपके ऊपर सेक्शन नंबर 19 का 11(1, 11(4, 11B1, 11B2 के तहत बहुत सारे केस बनाए जाएंगे। और अभी तो मैं P F U T P prohibition of fraudulent and unfair trading practices की बात ही नहीं कर रहा हूं, जो कि ज़्यादातर केसेस में इन तरह के केसेस में लगाई जाती है। And to add on to that, आपको स्टॉक मार्केट से रिफ्रेन कर दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा, आप किसी भी तरीके से स्टॉक मार्केट से एसोसिएट नहीं हो सकते हैं। अब ये सस्पेंशन एक साल का हो सकता है, केस टू केस डिपेंड करता है, तीन साल भी हो सकता है। साथ में आपके ऊपर मॉनेटरी पेनल्टी लगाई जाएगी, पंद्रह ई बी, पंद्रह एच ए सेक्शंस होते हैं, जहां पे साथ में अलग से एक लाख, दो लाख, पांच लाख पेनल्टी सेबी अपनी तरफ से लगा देता है। हालांकि मेरी नजर में कम से कम पेनल्टी अमाउंट उतना होना चाहिए जितना आपने उस पूरे के पूरे केस में कमाया है, ताकि आपको सारी उम्र याद रहे कि आपने क्या गलत काम किया था और पूरी इंडस्ट्री के लिए कुछ स्टैंडर्ड भी सेट हो। लेकिन मैं नहीं चाहता हूं आपके साथ ये हो। आई होप कि आप ही नहीं चाहते होंगे आपके साथ ये सब कुछ किया जाए। तो इससे बचने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है, पहले तो ये सब काम मत कीजिए। You are not suppose to, आपका लाइसेंस है नहीं तो आपको ये काम नहीं करना चाहिए। उस आकांक्षा लवली गुप्ता को देखिए अलग से लाइसेंस लेना पड़ा था। तो दूसरा सोल्यूशन ये है कि आप खुद वो लाइसेंस ले सकते हैं। आप सेबी के इकोसिस्टम में आ जाइए, be part of the stock market community, license holder बन जाइए। लाइसेंस होल्ड करके जो आप करना चाहें विद इन द रेगुलेशंस आप कर सकते हैं। जो आप आज करने की कोशिश कर रहे हैं, आप दूसरों को अमीर बनाने की बात जो करते हैं वो आप एक्चुअल में खुद हैं, आप खुद अमीर बनना चाहते हैं, बट वो तरीका लीगल नहीं है। आई होप कि ये बात अब आपको शायद समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आती है then it is a choice again at your end. I am talking to everybody जो कि ये सब कुछ काम करने की कोशिश कर रहे हैं या कर रहे हैं, क्योंकि कभी ना कभी आपका टाइम आएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।